अब यहां पर इसकी यह सारी विल्ड से और हमने पॉप डिजाइन किया था जिस पर जो सब्सक्राइब बेसिक इंफिक इनफिशन लिए वह यहां पर इसकी यहां पर इसकी इसकी प्रोजेग करते हैं यहां पर इसकी यह सारी फिल्ड से और हमने एक पॉप डिजाइन किया था जिस पर जो सब्सक्राइब बेसिक इनफिशन लिए वह यहां पर आ रही है तो आज हम सबसे पहले एक डेटाबस में टेबल बनाएंगे इसके लिए सबसे रिलेट तो सबसे पहले में यह वाला हमार इसके बाद हमारा स्टाफ नम के अप्रेट जिसे अम उपन करेंगे तो मैं इस ओपन करता हूं तो मैं जिलता हम इसी डॉक के अंदर देन टुटोरियल देन इसके बाद हमारा स्मस और स्मस के अंदर एप्लिकेशन और शज्यूर और रिष्यायी स्टाफ नाम से अति यह मंई स्टाफ नाम से इसको च्वाद हमिआत पिंसर में करेंगें हम वही नाव हमारी उसकी भी रखेंगे इस लेम नहीं असली है तो नेम, एफ नेम, इमेल, मोगाइल नंबर तो हम सब्सक्राइबस में चलते हैं तो यह हमारा पीश्टमाइडमीन है इसके अंदर यह मैप्रो देन इसके अंदर में पर टेबल नहीं डेटाबस होना होगा हमा के इसके बार हम देंगे इस नेम किया दाएगा इमेल मोऑइल नंबर डीयो भी तो हम अंद देंगे हम इमेल और इसके बारत देंगे हम मोओइल नंबर डीयो भी then इसके बाद होगा join date और experience then join date then experience और से के लागा कोई option है या नहीं तो इसके बाद payment है और other information है तो यहाँ पर होगा payment तीन और ले ले लेते हैं हमा तो तो पेमेंट के बाद है स्टाफ वर्द इंफॉर्मेशन इसके बाद हम एक और फिल्ट बनाएंगे स्टेटस देनेक बनाएंगे क्रेटेट इसके यह हमारी साइफ इसके अधियर हो चुकिया करते हैं यहां करते हैं वेर के और एक्सपीरियेंस को कि हम देखते हैं वेर के और पेमेंट आए तो बाद आप अशुचन हम और पाद अर्व इंपोल पार नहीं में की टेक्स्ट और इस्टेटर्स हम एंटीज हर राखेंगे इसे यहां पर हम डिफाइन करेंगे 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 या से यह है और इसके हमें कोई लेंस नहीं है इस हम देंगे 255 क्योंकि वेर केर में लें देना हुट थी किसके अंदम किते करेक्टर स्टो करेंगे तो इसलिए हमें आपका एक इंटिज वेल्यू देना हुट थी कि में पर्टिकुलर इत्त करने देनी समयासा नला चेक लगा जाए सबीपन आलके कि यह हो चुका है कम्प्लीट कर देन इसका हम जो नल चेकी हटा देते हैं और इसे हम एल्स दिफाइन कर देते हैं वन और अटा इंक्रेमेंट को मैंसे चेक कर देंगे और गो सब्सक्राइब करेंगे और इसे इंसर्ट करेंगे और इसे इंसर्ट करेंगे और वे इसे महें हम आते हैं इससर्ट करेंगे असका अधा है यह हमारा इसे इसे ओपन करेंगे, तो उसके लिए हम जाएंगे हमारे root folder पर, then tools, tools के अंदर हमारा js है, then js के अंदर हमारी custom.js, तो इसे ओपन करेंगे हम, जैंसके footer section पाएंगे हम यहां पर, तो यहां पर हम लिखेंट गए, कि जो हमारा एक particular form है, जब यह submit हो, तब एक function execute होगा, anonymous function बोलते हैं से, जिसका कोई नाम नहीं हो, हम function का cable function लिखते हैं, उसकी body बना देते हैं, नाम नहीं देते हैं, उसे anonymous function कहा जाता है, then यहां पर हम लिखते हैं, alert, then save, और हम लिखते हैं, return, return, return false का हम हमारे previous video में देख चुकि हम क्यों लगाते हैं, वह मैं आप को एको बाउस का demo देखा दूँगा भी return false का, यहां हम डायरेक्ट लिख करते हैं, हम जो form हो, submit होने का event है, वो work कर रहा है, नहीं, तो वहां से click करते हैं, तुमने जैसे ही click किया, तो देखे नहीं मांगा, stop का name, वारी information फिल करते हैं, अगर हम फिल नहीं करेंगे, तो वह लाई दिखी, email है, mobile number है, okay, हमने शायद mobile number पे, यहां पर email दे दिया, इसलिए दिखा दा रही है, हम दिखते है, mobile number यह email हो, यह mobile number पे दिखी, यहां पर चाह देना होगा, टेक्स्ट, यह सब जो validation लग रहा है, यह इस required keyword के करण लग रहा है, हमने required उस किया हुआ है, इसलिए इस तरह की validation वक कर रही है, यहां पर email का इसने validate इसलिए करा क्योंकि हमने आप required उस करा, और date में ही है, automatic date आती है, तो इसे अब refresh करते हैं, आपर से check करते हैं, यहां देखेंगे तो हमारा page reload हो गया है, page reload हुआ है, मतलब कुछ नो कुछ हमने गलती करी है, जो हमारी JavaScript हमने लिखी है, उसमें कहीं न कहीं हमारी जो फाइल से include नहीं हो पाई है, या फिर हमारी JavaScript प्रपर लोड नहीं ही तो हम इसको नाम को एक बाद कॉपी करेंगे, और एक बार backtrack करते हैं, तो हमने एक फंक्शन एक बार इस तरह से चल रहा है, तो कुछ नहीं है, तो हम एक बार इसे hard reload ओर करेंगे, बार हो सकता है, यह जावा स्क्राइब लोड ना हुई हो यह प्रोब्लम आती है, तो हमने इसे एक बार hard reload कर लिया है, hard reload दो करने के दो तरीके होते हैं, पहले आप Ctrl A5 कर लें, यह आप इंस्पेक्ट प्रेस करें, यहाँ पर आता है hard reload, इससे आप इसे hard reload कर सकते हैं, यह दो तरीकों से हमारा system हो hard load होता है, यह से करते हैं, यहन बापस से बापस समसा information फिल करते हैं, यह देखिए, यह प्रॉब्लम थी वह हमारा अगला action url है, वह हमें get करना है, तो हम देखते हैं हमारा action url, action url बेसिकली इसलिए होगा कि हमारी जो एजक्स है होग कि particular url पर redirect होगी, उसके लिए हम action का use करते हैं, तो हमे यह यह url यह get करना है, नहीं हमने action your committee करना है, तो हमेरे पास यह form से हमने action, कर आँकर करना है कर हमारी form submit हो. तब हमारा यह submit होता है, तब इस particular form का action हमें get करना है, तो हमें use यह यह से this, क्योँकि हम particular form पर यह action करना है है, हमने यहां पर फॉर्म को संबिट किया है तो हमें इसी फॉर्म को चाहिए तो हम यहां पर लिखेंगे यॉर्ल नाम का एक्वेड बनाएंगे इक्वास टू देन यहां लिखेंगे डॉलर धीस एट रेयार एक्षन देन अगर अब हम इसे अलर्ट करें तो यहां पर हमें यॉर्ल रसीव होगा देन सेव और हम करते हैं के बार रिलोट यह देन अब चेक करेंगे हम अब हमने सब्मीट किया तो दिखिए जो हमारा यॉर्ल था वो इस एडिस हमारे इसमें आ चुका है तो यह हमने यॉर्ल गेट कर लिया है अब हमारे पास जो हमारा आजेक्स से इसमें कुछ पिरामिटर लखते हैं पहला हमें यॉर्ल की रिक्वार्ड होती है जिसके हमें एक्षन देना है then second हमें पिरामिटर जो रहता है वो डेटा होता है तो अब हमें देटा गेट करना है तो हम उसके लिए एक ऑबजेक्त बन hasName.Wale, then सबसे आंके समिकॉलन निया पर कॉमा लगता है, then इसके बाद हम इसे number of time paste करेंगे, और सब्सक्राइम वेल्यू चेंज करेंगे, फिर इस सेकेंड होगा, fName, then इसके बाद एमेल, then इसके बाद होगा, mobile number, mobile number, then mobile number के बाद अगली field है, DOB, then DOB के बाद होगी joint date, then experience, तो इसके अगली होगी, DOB, join date, then इसके बाद होगा experience, तो यह लिखिए हम exp, then इसके बाद हम देंगे payment, payment है, payment के बाद है, इस दर staff information, तो ठीक है, तो हम payment के बाद है, other staff information, तो यह other staff information आप पुट करेंगे, then इसके बाद हम देंगे payment के बाद होगी, payment और यहां से गेट कर लेते हैं, तो यह हमारे पाद सारी value हमारे इस object अंदर आच किये, then अब इस हम console.log करेंगे, console.log करने से हमारे console पर data print होगा, तो हम देखेंगे हैं इस इस console पर time data किن तो मैं इस archive करते हैं, then इसे हम करते हैं हाथ Rep kar लेतन हैं हम इस इंसे इंस्पेक कर लेते है, board से अग बार हम हाथ रिलोट करेंगे, then console पर चेक करेंगे, यह नहीं जो हमारे डेटा हमने सेंड करेंगे वह हमारे console पार राएकन तो मिआसे console ओपन कर ले थे जैन मैं console को फुट तरस कलेर कर देता हूं बारा हम चेक करेंगे कि अब बीए console glare आप लेन यह पर चेंफोर्मेशन फिल करते हैं कि कि यह जैसे संत्समीट किया दिखिए था इंफोमेशन आरे गवार कंसरोल पर आ चुक है यह था मने इत्थी इंफोमेशन कलिए यह सारी में आपर मिल रही है गेर नेम जो है यहां पर इस नेम है नेम नहीं है और यूजर इमेल है इमेल नहीं है तो इससे कर देते हम इमेल तो अब हमार जो डेटा है वो प्रॉपर फॉर्मिट्र में अविलिबल होगा तो इससे हम करते है एक बार रिटन टेस्ट इससे करें लें कुलिख करें हो अरे पास डेटा चुका है तो इसे अरी फिल्ट है हमारी उन लिटा मिल रहा है तो यह में हमने जो डेटा था या अभी की वीटियू में के अरे छीच्टे लिए 통ן जो आउय के लिए जो एजेट्स रिक्वेस्ट है वो लिखेंगे वो डेटा बेसमें डेटा इंसेट करेंगे तो अभी किस वीडियो में इतना है अगर आपको वीडियो पसना सा लाइक एंड शेयर करें और हमाई चैनल को जो सस्क्राइब करें ताके हम जो भी नई वीडियो अपलोड करें उसके कि आपको मिलते हैं और सब्सक्ताय ओर अपको वीडियो टो अधिस्प्सészव है तोंबाते हैं तो आप मेरी में कर सकते हैं आपको मेरी में कि इस विदियो निए कि इसलाज़्यम साक्शन में में वबिभी यह तो आ